जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक सीरीज़ बना रहे हैं जिसमें कि सैनिकों और एक्स सर्विसमैन के बच्चों के लिए क्या-क्या OPPORTUNITIES है उसके बारे में वीडियो बना रहे हैं। तो उसी सीरीज़ में हमने लास्ट वीडियो बनाया था जिसमें हमने कुछ एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बताए थे जिसमें कि जो भी एक्स सर्विसमैन है वो अपने बच्चों का एडमिशन करा सकते हैं। तो इसी सीरीज़ में नेक्स्ट है जिसमें कि हम rashtriya military school के बारे में समझेंगे कि इसकी क्या एडमिशन, एलिजिबिलिटी, फ़ीस और किस प्रकार का ये CAREER है। तो दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ। दोस्तों, टोटल अपने देश में पाँच rashtriya military school हैं, जिसमें बेंगलोर rashtriya military school जो कि कर्नाटका में है, बेलगांव महाराष्ट्र में, CHAIL जो कि हिमाचल प्रदेश में है, DHOLPUR राजस्थान में और AJMER राजस्थान में। अभी देखते हैं इसका एडमिशन का क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों, इसमें तीन क्लासों में एडमिशन होता है, क्लास सिक्स्थ, क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ। जो क्लास सिक्स्थ और क्लास नाइन्थ में जो एडमिशन है वो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के ज़रिए होता है, एक टेस्ट लिया जाता है और उसमें जो मेरिट में आता है उसका एडमिशन होता है। और जो क्लास इलेवेंथ का जो एडमिशन है वो डिपेंड करता है कि क्लास टेंथ में बच्चे का क्या रिजल्ट है, तो जो भी उसका रिजल्ट है उसी हिसाब से मेरिट बनती है। अभी देख लेते हैं एज का क्राइटेरिया। तो फर्स्ट जुलाई को जिस ईयर में आपको एडमिशन कराना है उसमें फर्स्ट जुलाई को जो आपकी एज है, अगर सिक्स्थ क्लास के लिए है तो दस से ग्यारह साल के बीच में होनी चाहिए, अगर नाइन्थ क्लास के लिए तो तेरह से चौदह वर्ष के बीच में होनी चाहिए और अगर ग्यारहवीं क्लास के लिए तो पंद्रह से सोलह वर्ष आपके बच्चे की एज होनी चाहिए। अभी राष्ट्रीय जो मिलिट्री स्कूल है सिर्फ बॉयज़ के लिए है, लेकिन अभी कुछ एक चर्चा चल रही है कि जिसमें गर्ल्स को भी इसमें शामिल किया जाएगा। दूसरा अदर इन्फॉर्मेशन इसकी देख लेते हैं और क्या-क्या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं इसके। तो सबसे पहले तो ये फुल, फुल्ली रेजिडेंशियल स्कूल है, इसके बाद ये सी बी एस ई पैटर्न है और दूसरा ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आता है। जो सब्जेक्ट जो आते हैं एग्जाम में वो है इंटेलिजेंस, जीके, मैथ और साइंस। तो जी इन सब्जेक्ट्स की बच्चे को तैयारी करवा सकते हैं। दोस्तों, अभी बात कर लेते हैं रिजर्वेशन की। तो 70% वैकेंसीज रिजर्व हैं J C O O R of Indian army, navy, air force और एक्स सर्विसमैन के लिए, तो 70% आरक्षित है उनके लिए। और इसके बाद जो 30% रिजर्वेशन है वो है officers of army, navy, air force और जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं उनके लिए। दोस्तों, इन इनके अलावा जो इसमें भी कैटेगराइजेशन कर रखा है कि जो 50 सीटें हैं रिजर्व उनके लिए, जो कि आ, कोई युद्ध में शहीद हुए हैं तो उनके बच्चों के लिए जो 50 सीटें वो अलग से हैं। और इसी कैटेगरी के अंडर जो एससी हैं उनके 15% और जो एसटी हैं उनके लिए 7.5% का रिजर्वेशन है। अभी बात उठती है कि इसके लिए तैयारी कैसे की जाए। तो या तो आप सेल्फ स्टडी कर सकते हैं घर में बैठकर इंटरनेट की हेल्प से, और या फिर अगर आपको कोचिंग लेनी है तो जो मिलिट्री स्कूल की जो बेस्ट कोचिंग है पूरे इंडिया में वो झुंझुनू राजस्थान में है। मैक्सिमम बच्चे वहीं से निकलते हैं। तो मेरे साथ के भी कुछ साथी हैं जिनके बच्चे वहीं से कोचिंग लेके इन स्कूल में जिनका सिलेक्शन हुआ है। तो आप अगर कोचिंग के लिए जाना चाहें तो उधर जा सकते हैं। अभी देखते हैं कि मिलिट्री स्कूल में अगर आपका बच्चा जाएगा तो उससे क्या बेनिफिट है।
देखिए, ज़्यादातर चांस हैं कि वो बच्चा एनडीए में सेलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो सिलेक्शन रेट है वो काफ़ी अच्छी होती है। जितने भी मिलिट्री स्कूल हैं इनमें एसएसबी के अंदर इनको अलग से प्रेफरेंस दिया जाता है बच्चे को, क्योंकि वो काफ़ी चीज़ें मिलिट्री की पहले से ही सीखा हुआ होता है। इसके अलावा बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर सारे स्पोर्ट्स करवाए जाते हैं। इसके अलावा जो हॉर्स राइडिंग है, ट्रैकिंग है, सारी एक्टिविटी करवाई जाती हैं, जिससे कि बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट हो जाता है। और अगर एनडीए में नहीं भी गया तो भी बच्चे के चांस रहते हैं कि वो अच्छा उसको सिविल साइड में बहुत ही अच्छा जॉब उसको मिल जाएगा। तो ये सारे बेनिफिट हैं इस स्कूल के। दोस्तों, इसी के साथ ही वीडियो समाप्त करता हूँ। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों, इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग और ज्ञानवर्धक वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं, ताकि सारी जानकारी आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।